Axis Bank के account में KYC या re kyc update करना बहुत ही आसान है। इसके लिए आपको ब्रांच में भी जाने का कोई जरूरत नहीं होता है। तो अगर आपको नहीं पता कि कैसे KYC को अपडेट करना होता है तो इस वीडियो में आगे जाके आपको इसके बारे में पूरा डिटेल्स पता चल जाएगा। गाइस, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Hello guys, मेरा नाम है Amit, welcome back to my channel apexatalk. तो गाइस, आज के डेट पे हर एक बैंक में KYC या re kyc update करना बहुत ही जरूरी होता है, नहीं तो आपका account इन ऑपरेटिव मोड में चला जाता है। तो आपको इसके बारे में पता होना भी बहुत ही जरूरी है कि आपके जो सेविंग्स account है Axis Bank में, उसमें KYC ड्यू है कि नहीं। तो इसे पता करने के लिए आपके पास Axis Bank की एक्सिस मोबाइल ऐप होना बहुत ही जरूरी है। अगर आपने Axis Bank की एक्सिस मोबाइल ऐप में रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो इसके बारे में मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना के रखा है कि एक्सिस मोबाइल ऐप पे कैसे रजिस्ट्रेशन करना होता है। अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखा है तो आई बटन और डिस्क्रिप्शन पे आपको लिंक मिल जाएगा, आप जाके एक बार देख लीजिए। तो आप बड़ी ही आसानी से एक्सिस मोबाइल ऐप पे जाके आप चेक कर पाएंगे कि आपका KYC ड्यू है कि नहीं। अगर आपका KYC ड्यू है तो वहां से आप बड़ी ही आसानी से KYC को अपडेट कर सकते हैं और एक ही दिन में आपका जो KYC वो अपडेट हो जाती है। तो बिल्कुल भी टाइम वेस्ट ना करके चलिए देख लेते हैं कैसे KYC को अपडेट करना होता है या फिर कैसे चेक करना होता है कि KYC pending है कि नहीं।
तो पहले तो आप एक्सिस मोबाइल ऐप को ओपन कर लीजिए, उसमें जो भी लॉगिन मेथड है उसे यूज़ करके आप एक्सिस मोबाइल ऐप पे पहले लॉगिन कर लीजिए। तो लॉगिन हो जाने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आपके सामने दिखाई देगा। तो यहाँ पे आपको जाना होगा लेफ्ट साइड के ऊपर के कॉर्नर पे, यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा। उसके बाद यहाँ पे सर्विस एंड सपोर्ट का जो ऑप्शन है यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा। फिर यहाँ पे देखिए सेकंड में जो ऑप्शन है सर्विस बोल के, यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा। सर्विस के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आपके सामने दिखाई देगा। तो KYC update करने के लिए आपको यहाँ पे my profile के ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। My profile के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको दिखाई देगा अपडेट KYC का ऑप्शन, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा। एक बात आपको याद रखना होगा, अगर आप KYC online update करना चाहते हैं तो आपके account में पैन नंबर अपडेट होना मैंडेटरी है। अगर आपके account में पैन नंबर अपडेट नहीं है तो आप online KYC update नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पे देखिए आपका नाम दिखाएगा, आपका डेट ऑफ बर्थ भी दिखाएगा। उसके बाद यहाँ पे नीचे प्रोसीड का ऑप्शन आपको दिखाई देगा, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा। उसके बाद ये यहाँ पे आपका फादर फर्स्ट नेम, उसके बाद मदर नेम यहाँ पे आपको डालना पड़ेगा, तो यहाँ पे डाल देते हैं। तो यहाँ पे फादर फर्स्ट नेम और मदर फर्स्ट नेम डाल देने के बाद कन्फर्म के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे ऑक्यूपेशन सिलेक्ट करना होगा। तो जैसे कि यहाँ पे बिजनेस का कोई ऑप्शन नहीं है तो यहाँ पे अनएम्प्लॉयड के ऑप्शन पे मैं क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे आपका जो एनुअल इनकम है वो यहाँ पे डालना पड़ेगा। तो यहाँ पे हम एनुअल इनकम आपका जिस हिसाब से है वही आपको डालना है। तो पहले आप एनुअल इनकम डाल दीजिए, जो भी आपका साल में इनकम होता है। उसके बाद सोर्स ऑफ फंड में यहाँ पे हम यहाँ पे बिजनेस कर देते हैं, आपका जो भी है वो आपको डालना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पे कंफर्म के ऑप्शन पे आपको फिर से क्लिक करना होगा। फिर आपके सामने एड्रेस वेरिफिकेशन का ऑप्शन दिखाई देगा, जैसे कि आपका परमानेंट और करंट एड्रेस आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा। तो यहाँ पे आपका एड्रेस एक बार आपको चेक करके यहाँ पे नीचे कन्फर्म के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना होगा।
फिर देखिए यहाँ पे बोला जा रहा है select address you want to update. तो परमानेंट एड्रेस और कम्युनिकेशन एड्रेस दोनों मेरा सेम टू सेम है। तो यहाँ पे जो परमानेंट एड्रेस के जगह पे परमानेंट एड्रेस और कम्युनिकेशन एड्रेस पे जगह पे कम्युनिकेशन एड्रेस ही रहेगा। इसके लिए दोनों जगह पे क्लिक करके आगे बढ़ता हूँ। तो यहाँ पे हम प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पे तीन ऑप्शन है, जैसे कि पहले आधार कार्ड, ड्राइविंग लाइसेंस और वोटर कार्ड। जो वोटर कार्ड और ड्राइविंग लाइसेंस अभी कमिंग सून दिखा रहा है, तो अगर आपको KYC update करना है तो आधार के थ्रू ही करना होगा। तो यहाँ पे जैसे कि जो एड्रेस अभी आपने देखा है वो एड्रेस आधार के बेसिस से ही अपडेट होगा। तो यहाँ पे आधार का ऑप्शन बाय डिफ़ॉल्ट सिलेक्ट किया है। उसके बाद यहाँ पे आपको फिर से प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। फिर आपका जो आधार कार्ड है वो आधार कार्ड नंबर यहाँ पे आपको डालना पड़ेगा। तो आधार नंबर डाल देने के बाद यहाँ पे जो टर्म्स एंड कंडीशन का ऑप्शन है यहाँ पे आपको क्लिक करके फिर जनरेट ओटीपी के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना होगा।
फिर आपके रजिस्टर फ़ोन पे एक ओटीपी आपको रिसीव होगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पे डालना पड़ेगा। उसके बाद नीचे वेरीफाई ओटीपी का ऑप्शन आपको दिखाई देगा, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा। फिर आपको कुछ टाइम वेट करना होगा। उसके बाद आपके सामने मैसेज आ जाएगा कि आपका जो KYC है वो सक्सेसफुली अपडेट हो चुका है। देखिए यहाँ पे रिक्वेस्ट आईडी भी दिखा रहा है।
तो गाइस आपने देखा कितने आसानी से एक्सिस मोबाइल ऐप के थ्रू आपका जो पेंडिंग KYC है उसे अपडेट कर सकते हैं। गाइस वीडियो को लेकर अगर आपके मन में कुछ भी सवाल है तो प्लीज कमेंट बॉक्स में बताना, मैं उसका आंसर जरूर करूंगा। गाइस वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि आपके लिए मैं ऐसे वीडियो लाता रहता हूँ। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो पर, तब तक के लिए thank you, take care and bye.